प्रेल का नमस्तार दोस्तों मेरा नाम है प्रेरख और आप देख रहें मेरा टेकनालोजी नीःज चनल है टेकनोडेट प्रेरख तो दोस्तों सब से पेहले टेकशनीश तेयसे स्टार्ट करना у्म वो है मच्चर से बचने का एक और तरीका जी हाँ दोस्तों अभी तक आपने मच्छोरों से बचने के लिए बहुत सारे उपाई की होगे जैसे mosquito repellent हो गया या मैट हो गया या odomus जैसा कोई cream हो गया या कोई अगरबती हो गया बहुत सारे उपाई की होगे और पता नहीं कौन से आपके लिए काम क्यों होगा या नही करेगा और not only detect करेगा वह आपको mobile में वह एक notification दिदेजेगा कि मच्छ डिटेक्ट हुआ है सो आपका जो mobile उसमें जैसे detection होगा आपको एक notification आ जाएगा mosquito has been detected यह जो डिवाइस से वह अभी तक mosquito को सिर्फ डिटेक्ट करते हैं उसमें कुछ action नहीं करता उसको मारता नहीं है बट सक आपको दिखाता है कि आपको घर में mosquito है और अगर हम लोग इंडिया के काफी सारे cities दिया बिलेज का बात करेंगे तो अगर यह डिवाइस हम लोग में implement किया तो आपका जो phone है I think notifications of this visigo device से पूरा फिल अप हो जाएगा every second यह mostly in minute few notifications है mosquito has been detected, mosquito has been detected, mosquito has been detected, mosquito has been detected, mosquito has been detected अगर बाता है वो artificial intelligence यानि की AI से है Boston का जो एक research university है उसने एक AI का model जिसका नामें BERT यानि की FDA ने बैं किया था उसके जो reviews थे around 12.97 lakh reviews को पूरा आटिफिशली उसका analyze करके उन्होंने यह model किया है जिसमें यह model जो है वे जो user ने जो review दिये वो food product यह US में एक्चुली applicable है यह जो food product में जो reviews है उसमें से कुछ word specific word है जैसे के rotten या जो label या तो sick वैसे जो एक words है उसको detect कर के वो आपको बताता है कि यह जो product है वो आपके health के लिए suitable नहीं है और यह जो detection है वो basically faster than food drugs administration जो है US का FDA उससे भी faster because यह immediately scan करते है reviews को और आपको बता देता है कि यह food है it is not hygienic for your health so यह जो accuracy है यह AI का वो 74% है और future में यह FDA को help करेगा because वो quickly आपका जो reviews है उसको scam करेगा यह जो भी third party apps है जैसे Swiggy या Zomato hopefully उसमें भी implement होगा और उसमें से आपको कौन सा food या तो कौन सा specific product आपके health के लिए ठीक नहीं है वो quickly बता देगा और FDA को भी वो product या वो particular restaurant को ban करने में help करेगा दूसरा जो update है वो Flipkart की तरफ से काफी सारे रोगों को पता होगा कि Flipkart Amazon Prime जेसा और Netflix जेसा streaming platform इंटोडियूस करने वाला है as per the news यह दिवाली तक यह platform लोण चोने का Flipkart का एक plan है पता नहीं यह दिवाली तक होगा या थोड़ा एक्ष्टेंड होगा बट यह जो platform है उसमें जैसे Amazon Prime का खुद का जो जो भी content होगा खुद क्या content नहीं रहेगा लेकिन और एक जो news आया है उसके इसाब से यह platform free of cost रहेगा आगे जाकर शायद वो लोग कुछ subscription चार्ज इंट्रड्यूस करेंगे दोस्तों दूसरा जो update है वो है न्यूबिया क्या Z80 जो smartphone है जो dual screen का smartphone है वो चाइना में अभी इंट्रड्यूस किया वो दोनों साइट पर आपको screen लिखे का वो एक characteristic किया उसका एक feature है उसके अलवा जो main feature का बात रहे तो वो 8K का support USB Ultra HD 8K का यह first phone में ने देखा जो आपको support करता है phone में और उसके अलवा उसमें 3 camera रहेंगे 16 Megapixel 8 Megapixel और primary sensor 48 Megapixel का रहेगा जो 48 Megapixel का रहेगा जो 48 Megapixel का है वो primary sensor रहेगा और उसके अलवा जो 16 Megapixel है वो एंगल camera रहेगा और जो 8 Megapixel है वो optical zoom के लिए आपका टेली photo lens जो है वो है जो आपको triple X zoom करके आपको जैसा binocular में zoom होता है वैसा zoom करके आप photo खिकने के लिए help pull करेगा तो यह जो नुबिया का phone है उसको अगर Chinese से directly अगर हम लोग इंडियन रुपीज में convert करते हैं तो roughly 30 सा 1-40,000 रुपीज में इंडियन मार्केट में अविलेबर होगा कब अविलेबर होगा वो कुछ पता नहीं है लेकिन जब अविलेबर होगा तो यह फोन जरूर बाकी सारे फोन को compete करेगा इसा मेरा नुमान है विकर उसमें जो प्रोसेसर है लेटेस्ट स्नापड्रेगन 855 प अगर यह इंडिया में इंट्रोड्यूस होगा तो आपने से काफी सारे लोग शायर उसको लेने के लिए इंट्रेस्टे रोंगे क्या आप भी इंट्रेस्टेड है यह फोन लेने के लिए थोड़ा सा मुझे कमेंट सेक्ष्ण में जरूर बताइए तो दोस्तों बस आज के ये बिल्कुल श्रेयर कर दीजिए ताकि उसको भी एक अच्छे न्यूज अपडेट टेक्नोलोजी के दिलते रहे और उनको भी बोलिए सब्सक्राइब करने के लिए मेरी चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप भी सब्सक्राइब कर दीजिए थेंक्यो फोर वाचिंग दिस वीडियो वीजिए नेक्स टेक्नोलोजी ब्लोग तब तब के लिए थेंक्यू टेक कर एंड बाई बाई से यू